दोस्तों ये जो आप फ़ोन देख रहे हैं ये आपको भले कीपैड फ़ोन लग रहा है देखने में, लेकिन दोस्तों ये कीपैड फ़ोन किसी स्मार्टफोन से भी कम नहीं है। और ये क्यों किस लिए जानेंगे इस वीडियो में इस फ़ोन के बारे में। और नोकिया का ये कीपैड फ़ोन दोस्तों एक तरह से स्मार्टफोन ही है, बस इसमें की ऐड कर दिया गया है। तो जिन लोगों को ऐसे टच Display वाला फ़ोन पसंद नहीं है, जो लोग यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, उन लोगों के लिए ये फ़ोन बहुत ही अच्छा हो सकता है, क्योंकि इस फ़ोन में टच Display के साथ कीबोर्ड भी देखने को मिल जाता है और उसी के साथ फिंगरप्रिंट सेंसर भी है। फ़ोन की बैक साइड में डुअल Rear camera देखने को मिल जाता है। मेन प्राइमरी लेंस है 50 मेगापिक्सल का, उसी के साथ एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस देखने को मिलता है और साथ में एक एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाता है। दोस्तों नोकिया के स्मार्टफोन में हमें पहले से ही Camera बहुत ही ज़बरदस्त मिलते आया है, तो इस बार भी हम लोग इस फ़ोन से गुड Camera क्वालिटी एक्सपेक्ट जरूर कर सकते हैं। और अब अगर बात की जाए इस फ़ोन की Display के बारे में, तो इस फ़ोन में दोस्तों Display काफ़ी ज़बरदस्त मिलने वाला है। 4.9 इंच का full H D plus AMOLED screen देखने को मिलेगा गोरिल्ला ग्लास 6 का प्रोटेक्शन के साथ, और उसी के साथ 16 मेगापिक्सल का एक छोटा सा पंचुअल फ्रंट सेल्फी Camera भी मिलने वाला है, जिससे आप 1080 पर फुल एचडी वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे और उसी के साथ अल्ट्रा हाई डेफिनेशन में भी फोटो क्लिक कर पाएंगे। बाकी आपको अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। और चलिए और अब बात कर लेते हैं इस फ़ोन की Battery के बारे में। तो दोस्तों इस फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच का बहुत बड़ा Battery देखने को मिलेगा और ये बहुत बड़ा इसलिए क्योंकि नॉर्मली कीपैड फ़ोन में इतना बड़ा Battery होता नहीं है, तो शायद नोकिया इस बार कुछ अलग ही करने वाला है। Let's see, देखते हैं क्या होता है। बाकी अगर इस फ़ोन की performance के बारे में बात करें तो इस फ़ोन में दोस्तों सिक्स जी बी रैम देखने को मिलेगा one twenty eight G B internal storage के साथ, साथ में four G B sixty four G B RAM variant option देखने को मिलेगा और उसी के साथ क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 710 का चिपसेट भी मिलने वाला है। तो नोकिया का इस नया कीपैड फ़ोन में जो भी Specs देखने को मिल सकता है वो मैं आप लोगों को बता दिया है। फ़ोन में दोस्तों डुअल स्टोरी स्पीकर देखने को मिलेगा, एक फ़ोन के ऊपर की तरफ और एक फ़ोन के नीचे की तरफ, साथ में टाइप सी पोर्ट होगा और उसी के साथ थ्री पॉइंट फाइव एम का ऑडियो जैक भी देखने को मिलेगा। और फ़ोन की बैक साइड में जैसे कि मैं आप लोगों को पहले ही बताया था डुअल Rear camera होगा और साथ में नोकिया का ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाएगा। और यार आप अगर अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजिए, बहुत ही मेहनत से वीडियो बनाता हूँ। और आप एक comment भी कर दीजिए ताकि हमको भी पता चले कि आप अभी तक वीडियो देख रहे थे। बाकी अगर बात की जाए इस फ़ोन की launch date के बारे में और प्राइसिंग के बारे में, तो नोकिया के इस नया स्मार्टफोन के बारे में दोस्तों कुछ Concept और लीक्स आया है Specs को लेकर। प्राइस launch date के बारे में उतना ज़्यादा कंफर्म कुछ अपडेट आया नहीं है, जैसे आता है मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। तो आपको क्या लग रहा है नोकिया के इस स्मार्टफोन का प्राइस क्या हो सकता है, आपके लिए comment ओपन है, comment में अपना राय जरूर दीजिएगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस करके रखिए ऐसे टेक अपडेट पाने के लिए।